एक बार एक बहुत मोटा एंजल था जो कि लोगों के मरने के बाद उनके आत्मा का फैसला करता था कि वो नर्क में जाएंगे या फिर स्वर्ग में ऐसे ही एक बार उसके सामने एक आदमी आता है जिसके हाथ में उसके पूरी जिंदगी का चिठा होता है और वो उसका फाइल देखकर ये डिसाइड करने वाला था कि इसे नर्क भेजना चाहिए या स्वर्ग और वो देखता है कि इसने जिंदगी में कोई भी अच्छा काम नहीं किया था इसलिए वो उसकी फाइल को रिजक्ट कर देता है और उसे नर्क भेजने वाला था लेकिन उससे पहले वो उसके साथ खूब मजे लेता है और उसे तरपा-तरपा कर उसके हालाथ पर खूब आसे ही हस्ते हस्ते अचानक वो खुद भी नीचे गिर पड़ता है और मोटा होने के कारण वो ठीक से उड़ नहीं पा रहा था ये वो उस एंजल की जान बचा लेता है लेकिन थोड़े दिर बाद वो एंजल उसके आहसान मनाने के बजायों से उल्टा नीचे फेक देता है लेकिन उस आदमी के पर निकल आते हैं और वो उल्ट कर स्वर्क चले जाता है और इधर एंजल जिस पहाड पर बैठा था उसका हिस्सा तूट जाता है और वो एंजल नीचे नर्क में गिर जाता है दोस्तों क्या एंजल के साथ सही हुआ कमेंट करके जड़ूर बताएं